2022 में Forbes की richest logo की अगर हम लिस्ट देखें तो उसमें Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates, Warren Buffett, Larry Page, Sergey Brin और इवन Mukesh Ambani जैसे नाम दिखेंगे। पर अगर मैं आपसे कहूं कि दुनिया के richest person का नाम इस लिस्ट में है ही नहीं, in fact उसका नाम इस लिस्ट में आज तक कभी भी नहीं आया, तो आप क्या कहोगे? क्या ऐसा हो भी सकता है? यह इंसान LADA नाम की कंपनी की एक आम गाड़ी चलाता है जिसकी कीमत सिर्फ 1 से 4 लाख के बीच में है। एंड I am sure आपने इस कंपनी का नाम तक नहीं सुना होगा। इसके पास सिर्फ 3 गाड़ियां हैं और 2 छोटे से अपार्टमेंट। इससे कहीं ज्यादा प्रॉपर्टी तो एक छोटे मोटे इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर के पास है। फिर ये इंसान दुनिया का richest person कैसे हो सकता है और इसका नाम Forbes की लिस्ट पर क्यों नहीं है? और सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, आखिर ये इंसान है कौन? जब Elon Musk से एक इंटरव्यू में कहा गया कि तुम दुनिया के सबसे अमीर आदमी हो, तुम्हें कैसा लगता है? तो इस पर इलॉन ने जवाब दिया, नहीं, व्लादिमीर PUTIN मुझसे कहीं ज्यादा अमीर है।
Does that create any?
Well, I, th- I think Putin is significantly richer than me.
You really do, yeah?
<laughs> Yes. <laughs>
अब आपके मन में कई ज्यादा सवाल उठ रहे होंगे। उनके पास इतनी कम प्रॉपर्टी है तो वो दुनिया के सबसे रिचेस्ट इंसान कैसे हैं? वो Forbes की लिस्ट पर पहले नंबर पर क्यों नहीं है? तो आज इस वीडियो में हम इन सारे सवालों के जवाब देंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। Forbes की लिस्ट में उन्हीं लोगों का नाम आता है जिनके एसेट्स पब्लिक होते हैं। सारी बड़ी कंपनीज को अपनी इंफॉर्मेशन पब्लिक के सामने रिवील करनी पड़ती है, इसलिए बड़ी कंपनीज के सीईओज की वेल्थ एस्टिमेट करना आसान है। पर दुनिया में कई सारे पॉलिटिशियंस, रूलर्स, किंग्स हैं जिनकी वेल्थ पब्लिक को नहीं पता होती। कई सारे रूलर्स के पास जनरेशन वेल्थ है जो सदियों से उनके पास है और वो बढ़ी जा रही है। आखिर इस पर एस्टिमेट लगाएं तो लगाएं कैसे? और इसीलिए उनकी नेटवर्थ पब्लिकली अवेलेबल नहीं होती। आज Elon Musk की टोटल वर्थ 219 बिलियन डॉलर्स है और कहने को तो वो दुनिया के सबसे रिचेस्ट इंसान है जो मार्स पर जाने की तैयारी कर रहे हैं। पर आप यकीन नहीं करेंगे कि PUTIN की एस्टिमेटेड वर्थ शायद इससे भी ज्यादा है, 285 बिलियन डॉलर्स। ऑन पेपर्स देखें तो PUTIN एक साधारण आदमी है जिसकी एक आम पॉलिटिशियन की सैलरी है साल के सिर्फ एक लाख चालीस हजार डॉलर्स, जो कि दुनिया के सबसे पावरफुल लीडर्स में से एक होने के लिए काफी कम है। और असली नॉलेज कई सोर्सेज से पता करके सामने आई है जो कि इससे बिल्कुल अलग है। PUTIN के पास असली में 700 गाड़ियां हैं, 58 प्लेन्स और हेलीकॉप्टर्स हैं। उसका एक प्राइवेट एयरक्राफ्ट है द फ्लाइंग क्रेमलिन, जिसके अंदर बेडरूम्स, बार, यहाँ तक कि जिम भी है। इस एयरक्राफ्ट के अंदर जो बाथरूम में टॉयलेट्स हैं उसकी सीट गोल्ड की बनी हुई है। उसकी एक गाड़ी 7 लाख डॉलर्स की है, जितनी उनकी ऑफिशियल सैलरी है उससे 6 गुना ज्यादा। PUTIN का पैलेस 1 बिलियन डॉलर्स में बनाया गया है। वैसे तो वो एकदम डिनाई करते हैं कि ये पैलेस उनका है, लेकिन रशिया के ऑपोजिशन लीडर ने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई है और PUTIN को एक्यूज किया है कि वो पैलेस उन्हीं का है और वो ये बात पब्लिक से छुपा रहे हैं। वैसे कहा जाता है कि ये पैलेस सिर्फ 350 मिलियन डॉलर्स का बना है, ना कि 1 बिलियन डॉलर्स का, और किसी और के नाम पर है। रशिया गवर्नमेंट का कहना है कि एक नहीं बल्कि कई सारी रशियन बिजनेसमैन की इस पैलेस में ओनरशिप है और वो कौन है वो इस नॉलेज को रिवील नहीं कर सकते। पर रशियन ऑपोजिशन का कहना है कि जो पैलेस के ऑफिशियल पेपर्स हैं उनमें ये पैलेस 350,000 डॉलर्स का बिका है, ना कि 350 मिलियन डॉलर्स का। इससे ये साबित होता है कि ये डील एकदम नकली है और दिखावे के लिए ये पेपर्स बनवाए गए हैं।
ये डॉक्यूमेंट्री आपको यूट्यूब पर भी मिल जाएगी। पैलेस में जो भी वर्कर काम करते हैं, कोई ऐसा सेलफोन कैरी नहीं कर सकते जिसमें कैमरा हो, ताकि पैलेस की पिक्चर्स लीक ना हो सके। और पैलेस एकदम नो फ्लाइंग जोन में है, यानी कोई भी नॉर्मल सिटीजन इसके ऊपर से कोई भी एयरक्राफ्ट नहीं उड़ा सकता, ना ही कोई ड्रोन। इस पैलेस में दो हेलीपैड्स, एक आइस पैलेस, एक कैसीनो, एक नाइट क्लब और एक एम्फी थिएटर है। इस डॉक्यूमेंट्री में आपको पैलेस का इंटीरियर भी देखने को मिलेगा, जिसे डिजिटली बनाया गया है उन कंस्ट्रक्शन प्लान की हेल्प से जो लीक हो चुके हैं। इसके सिवा पैलेस की रिसर्च में कई इटालियन फर्नीचर स्टोर्स को मैसेज किया गया था और उनसे कैटलॉग लिए गए थे, जिसकी हेल्प से PUTIN ने पैलेस की और बेटर डिजिटल इमेज बनाई। इसके अलावा पैलेस की रिसर्च में यह भी पता चला है कि PUTIN ने इटालियन फर्नीचर लगवाया है। रशियन ऑपोजिशन का कहना है कि PUTIN के पैलेस में जो टॉयलेट पेपर होल्डर है वो ही करीबन एक लाख रुपए का है और वहां के टॉयलेट ब्रशेस भी पचास हजार रुपए से ज्यादा महंगे हैं। अब सवाल ये उठता है कि PUTIN के पास इतने पैसे आए कहां से और वो सच छुपा क्यों रहे हैं। जब PUTIN रशिया के प्रेसिडेंट बने थे तब उन्होंने 21 रशियन ऑलिगार्क्स को अपने पास बुला लिया था। ऑलिगार्क्स मतलब वो रशियन बिजनेसमैन जिन्होंने सोवियत यूनियन के हिस्से होने के वक्त पर खूब पैसे कमाए थे। PUTIN ने इनसे मीटिंग करी और कहा कि इन्हें अपने एसेट्स, अपने यॉट्स और अपनी सारी प्रॉपर्टी रखने दी जाएगी, पर इन लोगों को PUTIN को कुछ हिस्सा देना पड़ेगा। और वो सब मान गए। वो जानते थे कि रशिया के प्रेसिडेंट से वो लड़ नहीं सकते, पर इनमें से एक ऑलिगार्क था, मिखाइल खोडोरकोव्स्की, जो इस अग्रीमेंट से खुश नहीं था और मिखाइल ने PUTIN से सवाल उठाना शुरू कर दिया। मिखाइल और PUTIN की एक पब्लिक डिबेट हुई और मिखाइल ने PUTIN को करप्शन के लिए एक्यूज भी किया। उसने कहा कि रशिया के बड़े बड़े ऑफिशियल्स रिश्वत लेते हैं। इसके कुछ ही वक्त के बाद मिखाइल पर फ्रॉड और टैक्स इवेजन के चार्जेस लगे। उसे ऑलमोस्ट 10 सालों की सजा सुनाई गई और उसे साइबेरिया के एक लेबर कैंप में भेजा गया, जहां उसे दिन में 16 घंटे तक काम करना पड़ता था। जी हां, एक रशियन बिलियनियर के साथ भी ऐसा हो सकता है अगर उसका सामना रशिया के प्रेसिडेंट से हो रहा है। इनफैक्ट उस समय तो कहा गया था कि मिखाइल रशिया के सबसे अमीर आदमी है, पर वो पैसा भी पावर के आगे किसी काम का नहीं था। जब मिखाइल की सजा पूरी हुई तो उसने कहा कि अब वो पॉलिटिक्स और बिजनेस के बारे में बात नहीं करेगा। आज वो रशिया में नहीं रहता है बल्कि लंदन में है। मिखाइल की सजा के बाद सब ऑलिगार्क्स जान गए थे कि PUTIN क्या कर सकता है और उससे पंगा लेने का मतलब क्या हो सकता है। PUTIN ने सब ऑलिगार्क को फिर से बुलाया और इस बार अपने प्रॉफिट्स का 50% कट मांगा और ये 50% उसने गवर्नमेंट या किसी और ऑर्गेनाइजेशन के लिए नहीं बल्कि सिर्फ अपनी जेब भरने के लिए मांगे थे। बिल बाउडर, जो कि एक अमेरिकन फाइनेंसर है, उनका कहना है कि इस डील के दौरान PUTIN ने रिश्वत से 200 बिलियन डॉलर्स कमाए और ये आज की नहीं 2000 की बात है और इसीलिए इसमें कोई हैरानी नहीं है कि 285 बिलियन डॉलर आज उनकी नेटवर्थ कैसे है, क्योंकि इतने सालों में 200 बिलियन को आसानी से 285 बिलियन डॉलर्स किया जा सकता है। PUTIN अपनी नेटवर्थ इसीलिए छुपा रहा है क्योंकि ये पैसा करप्शन से आया है और ये कोई मामूली करप्शन नहीं है बल्कि शायद दुनिया की सबसे करप्ट डील्स की बात हो रही है। शायद ही दुनिया में किसी ने इससे ज्यादा रिश्वत ली होगी। गैरी कैस्परोव, जो कि रशिया के चेस ग्रैंड मास्टर हैं और वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं, वो कहते हैं कि PUTIN के रशिया में फेक न्यूज का दूसरा नाम ही न्यूज है। लेकिन PUTIN इस सारी नॉलेज को छुपाता कैसे है? वो कैसे इतनी प्रॉपर्टीज का मालिक हो सकता है और कह सकता है कि वो उसका मालिक नहीं है? इसका जवाब है डी फैक्टो पोजेशन। दरअसल PUTIN के सारे एसेट्स उनके नाम पर नहीं लिए गए हैं, उसके कई सारे एसेट्स उनके खास दोस्तों के नाम पर लिए गए हैं डी फैक्टो पोजेशन यानी कि जो एसेट्स होते हैं वो किसी और के नाम पर लिए होते हैं, लेकिन उनका एक्चुअल कंट्रोल PUTIN के हाथ में है। पर अब सवाल ये उठता है कि ये सब हमें पता कैसे है। साल 2021 में पेंडोरा पेपर्स लीक हुए थे। ये वो डॉक्यूमेंट्स थे जिसमें कई सारे अमीर लोगों की फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन लीक हुई थी। इसमें उस वेल्थ के बारे में लिखा था जो ऑफशोर है, यानी कि किसी दूसरे देश में रखी गई थी, ताकि उनके खुद के देश में उनसे उनके वेल्थ के बारे में क्वेश्चन ना पूछे जाएं। इस लिस्ट में कई सारे वर्ल्ड लीडर्स के नाम थे, चाइल्ड के प्रेसिडेंट, केन्या के प्रेसिडेंट, यूक्रेन के प्रेसिडेंट, यहाँ तक कि अनिल अंबानी, सचिन तेंदुलकर और जैकी श्रॉफ का नाम भी इसमें इंक्लूडेड था। पर PUTIN का नाम तो इन पेपर्स में नहीं था, लेकिन PUTIN से जुड़े हुए तीन खास लोगों का नाम इसमें था। इनमें से एक थे स्वितलाना क्रिवोनोगिक, जिनका PUTIN के साथ अफेयर चल रहा था। PUTIN की एक्स वाइफ का कहना है कि PUTIN और स्वितलाना की एक बेटी भी है। स्वितलाना के अलावा PUTIN के खास दो दोस्तों का नाम भी इन पेपर्स में था। दरअसल PUTIN के एसेट्स इनके नाम पर लिए गए थे, लेकिन उनका एक्चुअल कंट्रोल PUTIN के अंडर है। इसके सिवा कुछ ऐसे ही 2016 में भी हुआ था, जब पनामा पेपर्स लीक हुए थे और कई सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को एक्सपोज किया गया था। तब भी PUTIN का नाम पेपर्स में नहीं था, पर उसके कुछ खास दोस्तों का नाम इसमें जरूर मिला था। इनमें से एक थे PUTIN के बेस्ट फ्रेंड सर्गे रोल्डुगिन। वो है सिर्फ एक म्यूजिशियन, ना कि कोई बड़े बिजनेसमैन, और शायद इसलिए PUTIN ने इन्हें चुना अपने एसेट्स को छुपाने के लिए। अगर वो पैसा सच में उनका है तो वो शायद इस दुनिया के सबसे रिचेस्ट म्यूजिशियन होंगे। पर सच तो ये है कि वो भी बस PUTIN के एक अकाउंट होल्डर हैं। जब PUTIN से पूछा जाता है कि उनके पास कितने पैसे हैं तो वो बहुत ही डिप्लोमेटिक आंसर देते हैं। वो कहते हैं कि वो बहुत अमीर हैं, सिर्फ रशिया में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में, और वो इसलिए अमीर हैं क्योंकि रशिया के लोगों ने रशिया जैसे बड़े देश को उनके हाथों पर दिया है और वो समझते हैं कि यही उनकी सबसे बड़ी दौलत है। पूरा सच क्या है वो कोई नहीं बता सकता, पर हाँ, कुछ सालों पहले बिल ब्राउडर का कहना था कि PUTIN की इतनी वेल्थ है जितनी जेफ बेजोस और बिल गेट्स की मिलाकर भी नहीं है। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि PUTIN काफी गरीबी में पला बड़ा है। उनके डैड एक फैक्ट्री में काम करते थे और उनकी माँ सड़क पर झाड़ू लगाती थी। वो एक ऐसे अपार्टमेंट में रहते थे जहां और भी फैमिलीज थी, वहां गर्म पानी भी नहीं आता था और बहुत सारे चूहे दौड़ते रहते थे। पर आज उसके पैलेस में ड्रेसिंग टेबल भी 15 करोड़ का है। बिल ब्राउडर, जिन्होंने PUTIN का सच दुनिया के सामने लाने की कोशिश की, उन्हें 2005 में रशिया ने एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट डिक्लेयर कर दिया और उनका रशिया जाने पर बैन लगा दिया। उल्टा PUTIN ने ब्राउडर पर आरोप लगाया कि उसके बिजनेस एसोसिएट्स ने अपने टैक्सेस पे नहीं किए हैं। वो समझते हैं कि PUTIN चाहते हैं कि वो लीगली ब्राउडर को रशिया लेकर आए और फिर रशिया में जेल में मार दें। इसके लिए वो एक इंटरपोल अरेस्ट वारंट इशू करना चाहते हैं, यानी एक ऐसा इंटरनेशनल डॉक्यूमेंट जो बहुत ही वांटेड लोगों के खिलाफ होता है, जिससे उस इंसान को किसी भी कंट्री से डिटेन किया जा सकता है। इससे ब्राउडर को आसानी से रशिया में मारा जा सकता है। इससे पहले उनके लॉयर सर्गे मैग्नाइट्स्की को भी एक रशियन प्रिजन में टॉर्चर किया गया था और मेडिकल ट्रीटमेंट ना मिलने के कारण उनकी मौत हो गई थी। मैग्निट्स्की ने रशियन करप्शन एक्सपोज किया था और जेल में रहने के एक साल के अंदर अंदर उन्हें पैनक्रियाटाइटिस हो गया था। उन्हें अपनी फैमिली मेंबर से मिलने की भी परमिशन नहीं थी। रिपोर्टर्स का कहना था कि मैग्निट्स्की ने मौत के पांच दिन पहले कंप्लेन किया था कि उन्हें पेट में बहुत दर्द हो रहा है। मरने से पहले वो हर तीन घंटे उल्टी करते थे। जब उन्हें मेडिकल यूनिट में ले जाया गया तो डॉक्टर ने कहा कि वो एक बैग के पीछे छुपकर रह रहे थे क्योंकि उन्हें डर था कि कोई उन्हें मार देगा। उन्हें बस एक पेन किलर दिया गया और उनकी दिमागी हालत को मॉनिटर करने लग गए। दो घंटे के बाद वो मर चुके थे। उनकी प्रिजन डायरी में लिखा था कि उन्हें कई बार कन्विंस करने की कोशिश की गई थी कि वो गवर्नमेंट के खिलाफ सफाई ना दे, पर वो बार बार मना करते थे, जिसके कारण उन्हें जेल के और खतरनाक सेल्स में ले जाया जाता था। अगर उन्हें सही वक्त पर सही मेडिकल ट्रीटमेंट मिला होता तो उनकी जान जरूर बच जाती। PUTIN एक पावरफुल आदमी है और वो कुछ भी कर सकते हैं। एक बार एक रशिया मीडिया आउटलेट ने यह खबर छापी थी कि PUTIN ने अपनी वाइफ को डाइवोर्स कर दिया है और अब उनकी शादी एक ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट से होने वाली है। कुछ ही वक्त के बाद इस न्यूज़पेपर को बंद करवा दिया गया। किसी को भी फ्रॉड चार्जेस में या टैक्स इवेजन चार्जेस में फंसाना रशिया के प्रेसिडेंट के लिए बहुत आसान है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि PUTIN को दो बार नोबेल प्राइज विनर के लिए भी नॉमिनेट किया जा चुका है। रशियन ऑलिगार्क्स हैं तो बहुत अमीर, लेकिन वो पैसा भी किसी काम का नहीं अगर वो PUTIN के दोस्त ना हो। पावर से पैसा जरूर मिलता है, पर सिर्फ पैसे से पावर नहीं मिलती। दोस्तों, अगर आप अमेजिंग लोगों की बायोग्राफीज पढ़ना चाहते हैं जैसे कि Bill Gates, Mark Zuckerberg etcetera, तो आप GIGL एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर हिंदी में फ्री में 180 से ज्यादा बुक Summaries अवेलेबल है और हर हफ्ते हम इसमें एक फ्री बुक समरी ऐड करते हैं। तो अगर आप नॉलेज में इंटरेस्टेड हैं तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में दे देंगे। एनीवेज दोस्तों, अगर आप ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन दबाना मत भूलिएगा। आप कमेंट करके ये भी बता सकते हैं कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं। जल्द ही हम आपसे दोबारा मिलेंगे। Jai Hind.